दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि गेट की जो गोलाई है किस परकार से बनाएं बिल्कुल सही दोस्तों आप लोग जो गोलाई बनाते हैं बाज मिस्तरी की गोलाई टेड़ी हो जाती है तो इस वीडियो में बताएंगे कि परफेक्ट गोलाई कैसे बनाएं जो से नाप कारव है । कितनी भी बड़ी लंबा यों और जो भी लंबाव यो स के बीच में आप को एक कील गाड लेना जो सूद बाना लेना इस परकार से उर्ट रखेंगे जां से ईंट की जो अपर की कनई आपको फाल ले ना है उनकर खाकर फालेना है यहांते ही तनी को मेर लगा लना है ज्यादा डिली गार ना लगाए नहीं तो आपका जो डूला है वो थोड़ा थोड़ा ऐसे ही दल दल सी हो जाएगी बेकार हो जाएगा थोड़ा टाइट गार लगाएं इससे और जो आप यहीं देख रहे हैं पन्नी इससे उपर गार नहीं जाने देनी है बिल्कुल भी आप को जब आप टाइट गार लगा लें तो इस परकार से आपको करनी फेलनी है गोलाई में बिल्कुल परफेक्ट तरीके से और दूसरी साइड भी कम्पलीट कर लेंगें कम्पलीट करने के बाद इस तरीके से आपको उपर से भी बोलाई बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना लेनी है और आप देख रहे हैं देखने में भी मारी जो बोलाई है बहुत ही सुन्दर लग रही है इस परकार से जब आप गार लगा ले इसके उपर हमें रेत डालना है रेत डालने के लिए फटी ले लेंगे और ऐसे रेत डालके उपर को खीच देंगे दोस्तो ध्यान रखना है अगर आप पलास्तर करेंगे यानि कि सीमेंट डालके करेंगे तो आपको एक दिन का रेस्ट देना पड़ेगा इसलि ऐसे ही डालना है रेट और ऐसी बिल्कुल जो गड्डे हैं उनको भी फुर कर देना है कियानी का जो गड्डे उनको भर देना है बिल्कुल भी चित्ती नहीं छोडनी है और जो रेट लगाना है वो फट्टी से नीचे से उपर की और ही लगाना है जब ही आपका रेट इस पे चिपकेगा ठीक इसी परकार से दूसरी सैड़ में भी हम रेट इस पे चिपका देंगे ऐसे ही रेट डालना है और आपको उपर की सैड़ में फट्टी खीच देनी है अगर आप उपर से नीचे उकरेंगे तो आपका रेट नहीं चिपक पाएगा ठीक इसी परकार से आपको रेट लगा लेना है आप देख पा रहे हैं दोस्तों की हमारी गोलाई जो बड़ी बहतरी दिखने में भी लग रही है तो इसी परकार से आपको अपनी गोलाई पर तयार करनी है और जो आप ये देख रहे हैं ये इनपोटेंट है यानि के आप देख सकते हैं यह इनट की कन्नी है यहाँ पर यह वाली यह मैं पहली कन्नी है और यह उपर की कन्नी है आप देख सकते हैं कन्नी से उपर हमने जरा से भी मिट्टी नहीं पहुचाई है इसी परकार से आपको मिट्टी इन कन्नी से उपर नहीं जाने देनी है आप देख सकते बिलकूर इटकी कन्नी पर है ठीक है इसी वज़े से आपकी गोल आई जाए बिलुकूर परफेक्ट बने के और जरा से भी फरक नहीं आएगा। उमीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो के लाइक जरूर करें।